आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप लोग देख रहे हैं 24/7 Teachers Online YouTube channel. दोस्तों, क्लास चल रही है हमारी Principles of Marketing की और आज उस सीरीज़ का हमारा 15वां लेक्चर है। दोस्तों, अगर मॉड्यूल की बात की जाए तो ये हमारा फिफ्थ मॉड्यूल है, पांचवा मॉड्यूल है, जिसमें हम एक नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है Consumer Buyer Behavior. और हमारी अगली जो दो तीन क्लासेस हैं वो हमारी इसी टॉपिक से रिलेटेड और इसी मॉड्यूल के ऊपर होंगी। तो चलिए दोस्तों, हम आज की क्लास शुरू करते हैं, लेकिन एक बार हम पिछली क्लास को भी देख लेते हैं कि हम लोगों ने अपना जो पिछली क्लास थी उसके अंदर मॉड्यूल 4 पढ़ा था। मॉड्यूल 4 जो है that is related to the marketing information system. हमने देखा था कि why this marketing information system is important to take the better decision. Along with that, we have also seen the benefits of marketing information system. At the end of our previous session, we are also talking about the component of marketing information system. हमने देखा था कि कैसे हम इन सारी चीज़ों को यूटिलाइज करके अपना मार्केटिंग के डिसीजंस को बेहतर बना सकते हैं और अपने ऑब्जेक्टिव के साथ जो है वो इन लाइन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, हमने आज की क्लास से मैंने जैसे आपको पहले बताया कि हम एक नया मॉड्यूल शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर है। हम देखेंगे कि Black Box Model क्या होता है। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि कौन से ऐसे Factor हैं जो हमारे कंज्यूमर बिहेवियर को अफेक्ट करते हैं, जिसके अंदर कुछ Cultural Factor हैं, कुछ Social Factor हैं, कुछ Personal Factor हैं और कुछ हमारे पास Psychological Factor हैं। तो first of all we have seen what is meant by the consumer behaviour, कि ये कंज्यूमर बिहेवियर होता क्या है। Buyer behavior refers to the decision and acts people undertake to buy the product or services for individual or group use. के कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर जो है वो एक ऐसा फैसला या एक्ट है जो कि पीपल अंडरटेक करते हैं किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए या किसी भी सर्विस को रेंडर करने के लिए। वो उनके लिए इंडिविजुअल भी हो सकती है और वो किसी ग्रुप के इस्तेमाल के लिए भी शायद हो सकती है। It synonyms uh, with the terms consumer buying behavior, which often apply to individual customer in contrast to business. The buying behavior is depend upon many factors. कि हमारा ये जो है इसको हम कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर भी कहते हैं, कंज्यूमर बायर बिहेवियर भी कहते हैं और इसके ऊपर बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो असरअंदाज हो सकते हैं। हमारा जो कंज्यूमर का जो बिहेवियर है वो डिपेंड कर रहा होता है डिफरेंट फैक्टर्स के ऊपर। तो पहला इसके अंदर जो Factor है वो है प्लेस ऑफ परचेज।
कि आपका जो बिहेवियर है वो प्लेस ऑफ परचेज की वजह से भी चेंज हो जाता है। हमने एक चीज खरीदनी होती है, फॉर एग्जांपल हम चेजअप या मेट्रो या चीज वैल्यू या इसी तरह इम्तियाज या इसी तरह के किसी और शॉपिंग मॉल के अंदर चले जाते हैं, तो वहां पे देखें हमने एक चीज खरीदनी होती है, लेकिन जैसे ही हमारी जो प्लेस है वो चेंज हुई तो वहां पर जाने के बाद हम जो है कुछ और भी साथ खरीद लेते हैं। तो ये देखें हमारा जो कंज्यूमर बिहेवियर है that is change regarding the place change, कि ये हमारी जब प्लेस चेंज होती है तो वो भी चेंज हो जाता है। आइटम्स परचेज, अब कुछ आइटम्स हमने खरीद लिए, अब हमने ये देखा कि कुछ आइटम्स जो हैं उनकी जो ड्यूरेबिलिटी है, उनकी जो रिलायबिलिटी है वो बहुत ज्यादा है और आज जो है वो हमें कम कीमत के ऊपर जो है वो मिल रहे हैं, तो हम जो है उनको खरीद कर लेते हैं। इसके बाद time and frequency of purchase है कि हम जो है टाइम्स के हिसाब से कि कुछ चीज़ें जो हैं वो फास्ट मूविंग होती हैं तो हम जो है उन चीज़ों को खरीद लेते हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो देर पा नहीं होती, हम उनको नहीं खरीदते। इसी तरह हमारे कुछ मेथड्स हैं परचेज के, जैसे ऑनलाइन मेथड है, तो अगर ऑनलाइन मेथड है तो हमें जो है वो हर चीज़ खरीद करने में जो है वो आसानी है, तो हम लोग जो है उस चीज़ को इजीली जो है वो खरीद कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमारे जो बिहेवियर्स हैं वो चेंज होते रहते हैं। इसके बाद दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये यहाँ पे Black Box Model क्या है। Black Box Model जब हम जो है वो स्टडी करते हैं कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर को तो उसके लिए हम एक मॉडल अज्यूम करते हैं, इसको हम Black Box Model कहते हैं। अब ये मॉडल है क्या? इस मॉडल के अंदर हम लोग उस शय के हवाले से Environment का एनालिसिस करते हैं। Buyer block black box model आ गया दरमियान के अंदर और Buyer Response आ गया। अब Environment में देखें हमारे पास जो प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन है। इसी तरह बायर करेक्टरिस्टिक्स हैं उस ब्लैक बॉक्स के अंदर और बायर डिसीजन प्रोसेस है। अगर हम उसके रिस्पॉन्स की बात करें तो उसका एटीट्यूड है, उसका परचेजिंग बिहेवियर है, ब्रांड है, कंपनी का रिलेशनशिप है और ये सारी चीजें इसके अंदर आ जाती हैं। इसके बाद दोस्तों आगे देखें कुछ फैक्टर हैं जो हमारे कंज्यूमर बिहेवियर के ऊपर जो है वो असरअंदाज होते हैं। अब इसमें हमारे पास चार किस्म के फैक्टर हैं। एक Cultural Factor है, एक Social Factor है, एक Personal Factor है और दूसरा आखिरी जो है वो हमारे पास Psychological Factor है। इसको अगर ग्राफिकली देखा जाए तो Cultural Factor के अंदर हमारी सोशल क्लास आ जाती है, सब कल्चर आ जाता है। इसी तरह अगर हम Social Factor को देखें तो इसमें रेफरेंसेस, ग्रुप, फैमिली और रोल्स, एटीट्यूड वगैरह आ जाते हैं। इसी तरह अगर हम Personal Factor को देखें तो इसमें ऑक्यूपेशन, इकोनॉमिक सिचुएशन, लाइफस्टाइल हमारा आ जाता है। और आखिर के अंदर अगर हम Psychological Factor की बात करें तो motivation, perception, learning, belief, attitude और इन सारी चीजों को मिला के जो है वो एक बायर का बिहेवियर जो है वो बनता है और ये सारे फैक्टर उस बिहेवियर के ऊपर असरअंदाज होते हैं।
दोस्तों, अब हम अगली स्लाइड के ऊपर चलेंगे और इन सारे फैक्टर्स को जो है हम बारी बारी देखेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा फैक्टर था वो था Cultural Factor. Cultural Factor है a huge effect on buying behavior of consumer. Cultural uh, refers to as the set of basic wants, behavior, perception, values that member of society learn from his family or other institution, whereas every culture has its own traits and characteristic. कि कल्चरल के अंदर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। अब ये जो है ये set of basic wants, behaviours का आ जाता है, परसेप्शंस क्या हैं, वैल्यूज क्या हैं किसी भी सोसाइटी की, इसके अंदर इंस्टीट्यूशन भी आ जाते हैं, हमारी अपनी ओन फैमिली भी आ जाती है। इसी तरह यहाँ पे देखें हम बारी बारी देख, जैसे पंजाब के कल्चर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो लोग हैं वो ज्यादा प्यार करने वाले हैं, मेजबान हैं और जो है वो खाने को पसंद करते हैं और पोइट्री को पसंद करते हैं और म्यूजिक उनका मशगला है, उसको भी पसंद करते हैं। अगर इसी तरह अगर हम बात करें सिंधी कल्चर की, तो सिंधी कल्चर के भी जो लोग हैं वो सूफीज्म को पसंद करते हैं, वो सिंधी जो फॉक सॉन्ग है या जो म्यूजिक है उसको पसंद करते हैं, सूफियाना जितना कलाम है उसको ज्यादा पसंद किया जाता है। तो ये हमारा सिंधी कल्चर है। तो ये भी हमारा जो बाइंग बिहेवियर है उसके ऊपर असरअंदाज हो रहा होता है। कल्चरल एक बहुत अहम फैक्टर है। इसी तरह अगर हम केपीके के कल्चर की बात करें तो वहां पे जो लोग हैं वो ज्यादा केयरिंग हैं, वो रिस्पेक्ट देते हैं अपने मेहमानों को। अगर आप चले जाएं अपने नॉर्दर्न एरियाज के अंदर तो वहां पे आपको बहुत सारी रिस्पेक्ट मिलेगी। वहां के लोग जो हैं वो बहादुर हैं, फीमेल्स की वो बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। इसी तरह अगर हम बात करें अपने बलोची कल्चर की, तो बलोची कल्चर जो है वो आर्ट एंड क्राफ्ट को, यानी कि हाथ से बनी हुई चीजों को, आर्ट को, और इसी तरह फेस्टिवल को, और इसी तरह बाकी ट्रेडिशंस उनके अपने हैं, स्टोरी टेलिंग को, ये सारी चीजों को वो पसंद करते हैं। तो हर जो इलाका है उसका जो कल्चर है वो डिफरेंट होता है और ये जो कल्चर है ये कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर के ऊपर असर अंदाज होता है। इसके बाद अगला जो हमारे पास फैक्टर था कल्चर से रिलेटेड वो सोशल क्लास थी। अब सोशल क्लास क्या है? Another factor affecting the buying behaviour is the social class. Social class are society division based on their similarity, interest, behaviour, values and society member. कि एक क्लास के अंदर जो लोग हैं उनका बिहेवियर क्या है, उनके इंटरेस्ट क्या है, उनके अंदर सिमिलैरिटीज क्या है, उनकी डिवीजन। अब यहाँ पे इसको तीन कैटेगराइज किया गया, तीन क्लासेस के अंदर एक अपर क्लास है। अब अपर क्लास क्या है? This class consist of elite class who have inherited wealth, के वो एलीट क्लास है जिनकी इनकम जो है वो बहुत ज्यादा है।
और इनको काफी सारी जो दौलत है वो अपने पेरेंट्स से इनहेरिटेंस में भी मिली होती है, तो इनका जो बाइंग बिहेवियर है वो कुछ डिफरेंट होगा। इसके बाद जो सेकंड हमारी सोशल क्लास है that is the middle class. Middle class middle class the social class comprises of independent business person. इसमें कॉर्पोरेट मैनेजर्स आते हैं, इसमें प्रोफेशनल्स आते हैं, अनयूजुअल वेल्थ होती है इनके पास और फैमिली स्टेटस भी इतना ज्यादा अच्छा नहीं होता। इसके बाद आखिरी जो हमारे पास क्लास आती है वो है लोअर क्लास। अब lower class, the social class comprises of poor who are working, वो गरीब लोग आते हैं, their standard of living is just above the poverty line, और इनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो उस पॉवर्टी लाइन से थोड़ा सा ऊपर होता है, समझ लें कि उस पॉवर्टी लाइन के बराबर ही होता है। It is also include poorly educated unskilled labours, के ये तो ना इतने ज्यादा पढ़े लिखे होते हैं और इनके पास कोई इतनी ज्यादा स्किल्स भी नहीं होती, और नॉर्मली जो इसके अंदर लोग आते हैं वो लेबर्स या वर्कर्स आ जाते हैं। तो ये देखें सोशली भी जो है वो लोगों को तीन हिस्सों के अंदर तकसीम किया गया, upper class, middle class and lower class, और इसी हिसाब से जो है फिर उनका परचेजिंग बिहेवियर भी होता है। तो ये है हमारा फर्स्ट जो फैक्टर है वो Cultural Factor आ गया। इसके बाद हमारा जो सेकंड फैक्टर था that is known as the social factor. अब Social Factor क्या है? Another major factor that influence the consumer behavior that is known as the social factor. इसके अंदर ग्रुप्स है, फैमिली है, हमारा कोई सोशल नेटवर्क है। तो पहला देखें the group which the person belong to direct impact होता है इसकी परचेजिंग बिहेवियर के ऊपर, क्योंकि सोशली uh, जो है वो लोग इंगेज होते हैं। अब फॉर एग्जांपल कुछ लोग जो हैं वो ब्रांड्स को के ऊपर जाके शॉपिंग करना पसंद करते हैं, उनका एक अलग ग्रुप है। कुछ लोग जो है वो लोकल मार्केट से जो है वो शॉपिंग कर लेते हैं। तो ये डिफरेंट ग्रुप्स की बात है। इसी तरह आजकल जो एक इमर्जिंग ट्रेंड आया है Social Factor के अंदर वो ऑनलाइन या सोशल नेटवर्किंग है। तो ये हमारे पास जो है वो ऑनलाइन सोशल नेटवर्क आया है, इसके थ्रू भी जो है वो लोग कनेक्ट हैं। इसके बाद अगला जो है वो हमारे पास फैमिली ग्रुप्स आ जाते हैं कि कुछ लोग जो है वो फैमिली ग्रुप्स के अंदर जाके शॉपिंग करते हैं। तो ये डिफरेंट हमारे पास सोशल ग्रुप्स बने हुए हैं, फ्रेंड्स का सर्कल है, ये हमारा कोई सोशल मीडिया ऑनलाइन का सर्कल है, ये कोई फैमिली सर्कल है। तो ये भी हमारे परचेजिंग बिहेवियर के ऊपर असरअंदाज होती हैं चीजें। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास फैक्टर था वो था Personal Factor. अब आदमी के अपनी जो पर्सनल ट्रेड है या जो अपनी उसकी करेक्टरिस्टिक है, अपनी जो उसकी एज है, वो भी हमारे जो बाइंग बिहेवियर है उसके ऊपर असरअंदाज होती है। इसमें हमारे पास एज आ जाती है, इकोनॉमिक फैक्टर है, पेशे का भी फर्क है, पर्सनैलिटी का भी फर्क है, लाइफ स्टाइल का भी फ़र्क है। तो ये सारी चीजें भी बाइंग बिहेवियर के ऊपर असर अंदाज होती हैं। अब इसमें देखें, हम अगर बात की जाए ऑक्यूपेशन की, तो ऑक्यूपेशन के अंदर जो बिजनेसमैन है वो जरा सूटेड बूटेड, उसकी कोशिश होगी कि वो थ्री पीस जो है वो अपने कपड़े सेलेक्ट कर ले। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें लेबर की, तो उनकी कोशिश होगी कि वो लोकल शॉप से जो है अपने जो है वो कपड़े खरीद कर लें। तो इस तरीके से भी हमारा ये ऑक्यूपेशन असरअंदाज होता है। इसी तरह अगर बात की जाए कंज्यूमर बाइंग पैटर्न की इकोनॉमिक सिचुएशन के हवाले से, तो हमारे जो ऐसे लोग जो एलीट क्लास के अंदर फॉल करते हैं, अभी हमने सोशल क्लासेस का जिक्र किया, तो उनकी इनकम ज़्यादा होती है तो वो ज़रा ब्रांड से शॉपिंग कर लेते हैं, तो ये हमारा इकोनॉमिक फैक्टर आ जाएगा। इसी तरह people also buy goods and service according to their lifestyle, कि उनका लाइफ जो स्टाइल है वो क्या है। अगर शाहाना है तो उनका बाइंग बिहेवियर डिफरेंट होगा और अगर उनका शाहाना नहीं है तो उनका जो बाइंग बिहेवियर है वो डिफरेंट होगा। तो ये हमारे कुछ Personal Factor हैं जो हमारे बाइंग बिहेवियर के ऊपर असरअंदाज होते हैं। तो दोस्तों आ, हमने तीन फैक्टर्स को कवर किया और अगला जो फैक्टर है उसके ऊपर विद इन डिटेल बात करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, क्योंकि आज की क्लास का जो हमारा टाइम है वो तकरीबन ख़त्म हो गया है। तो हम जो है अपनी क्लास को यहीं पे वाइंड अप करते हैं। हमने कंज्यूमर बिहेवियर से आज अपनी बात शुरू की और देखा हमारे पास एक Black Box Model है टू जज दी कंज्यूमर बिहेव बाइंग बिहेवियर, और उस ब्लैक बॉक्स के ऊपर जो है कुछ फैक्टर असरअंदाज होते हैं जिसमें Cultural Factor हैं, Social Factor हैं, Personal Factor हैं। और इंशाल्लाह हम अपनी आइंदा आने वाली क्लास के अंदर Psychological Factors की बात करेंगे। तो दोस्तों आज की क्लास हम यहीं ख़त्म करते हैं और आखिर में मैं यही कहूँगा कि अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आपने LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE किया करें जिनका ये सब्जेक्ट है ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो, और मेरा channel 24/7 Teachers Online SUBSCRIBE कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें। दोस्तों मिलते हैं अगली मार्केटिंग की क्लास में, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।